Hello guys, welcome back to my channel. This is Gunjan from Nail XP by Gunjan. हम घर बैठे अपने दोनों हाथों पर कैसे जेल नेल पेंट एप्लीकेशन कर सकते हैं, या हम अगर बिगिनर हैं तो हमें जेल नेल पेंट कैसे अप्लाई करना है, वो हम सब इस वीडियो में देखेंगे। तो आइए स्टेप बाय स्टेप हम सारा प्रोसेस देखते हैं किस तरह से जेल नेल पेंट लगाई जाती है। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट स्टेप हमारा होता है क्यूटिकल पुश करना, क्यूटिकल साइड्स को बैकवर्ड पुश करना ताकि आपका जो नेल है उसके ऊपर स्पेस क्रिएट हो सके। और जो आपके डेड क्यूटिकल्स हैं, काफ़ी लोगों के क्या होता है, काफ़ी क्यूटिकल्स होते हैं, एक लेयर सा आ जाता है nails पे, वो रिमूव हो सके। उसके बाद सेकेंड स्टेप हमारा आता है आपका क्यूटिकल कट करना। गाइस, क्यूटिकल कट आप कब करेंगे? जब आप इस चीज़ से यूज टू हैं। ये टूल डेंजरस भी हो सकता है और आपके लिए हेल्पफुल भी हो सकता है। डेंजरस कैसे होगा कि अगर आपने क्यूटिकल पे ज़्यादा कट कर दिया तो उधर ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाएगी, एंड ब्लीडिंग स्टार्ट होने से आपको ये रिस्क है कि आपके क्लाइंट को फंगस इन्फेक्शन हो सकता है, कोई भी इन्फेक्शन हो सकता है। तो please be careful while using this cuticle cutter. अगर क्यूटिकल बहुत ही ज़्यादा है तो आप इस टूल का यूज़ करेंगे, अदरवाइज़ जो आपका क्यूटिकल पुशर है उसी की ऑपोजिट साइड पे एक और टूल होता है, उससे आप आपके क्यूटिकल्स रिमूव कर सकते हैं। वन साइड से आप क्यूटिकल को बैकवर्ड पुश करेंगे एंड दूसरी साइड से आप उस क्यूटिकल को रिमूव करेंगे। ये सारे स्टेप्स नेल प्रेपिंग में आते हैं। इसे हम कहते हैं नेल प्रेप करना, नेल प्रेपिंग, जिसमें हम nails को बैकवर्ड पुश करने करेंगे, nails क्लीन करना, उनके क्यूटिकल्स क्लीन करना, उन्हें बफ करना, उन्हें शेप करना, ये सब आता है हमारा नेल प्रेपिंग में। तो नेक्स्ट स्टेप हमारा है नेल शेप करना। हमने क्यूटिकल बैकवर्ड पुश किए, क्यूटिकल्स क्लियर किए एंड then हम हमारे जो nails हैं उसको शेप कर रहे हैं। तो जो भी आपका लेंथ रिक्वायर्ड है या जो भी कस्टमर की रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग आप नेल शेप करेंगे। आप लोगों ने काफ़ी बार मुझे कमेंट किया है कि आप अपने दोनों हाथों में कैसे कर लेते हो, तो ये वीडियो उसी के लिए है कि मैं अपने हैंड्स पे ही आपको करके दिखा रही हूँ। तो आप देख लीजिए कि आपको भी कैसे करना है। आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ता है हैंड्स का मूवमेंट या आपका जो भी स्टेप आपको करना है उसके लिए, बट हो जाता है, थोड़ा सा टाइम लगता है बट हो जाता है। तो आप भी ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपसे हुआ या नहीं हुआ। और अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए, बेल आइकन हिट कीजिए ताकि नोटिफिकेशंस आ सकें।
नेल शेप करते समय आपको ये ध्यान रखना है कि जो आपका फाइलर है वो आपकी स्किन पर टच नहीं होना चाहिए। नाउ नेक्स्ट स्टेप हमारा आता है बफ करना। nails को बफ कर रहे हैं हम, जो स्मूथ सरफेस है उसको थोड़ा सा रफ करेंगे और जो नीचे nails हमने शेप किया है वो थोड़ा सा शार्प एजेस हो जाती हैं, तो उसको हल्का सा ब्लंट करने के लिए भी हम बफर का यूज़ करते हैं। तो ये देखिए बोथ हैंड्स का हमने बफिंग कर लिया है और जो भी nails का थोड़ा सा शार्पनेस था ताकि वो चुभे ना वर्क काम करते समय, उसे भी हमने ब्लंट कर लिया है। नाउ अभी सब क्लीन करने के बाद नेक्स्ट स्टेप है स्ट्रक्चर जेल देना, बेस कोट जिसे हम कहते हैं। तो आप बेस कोट भी दे सकते हैं। स्ट्रक्चर जेल थोड़ा सा थिक होता है बेस कोट के मुकाबले, तो मैंने स्ट्रक्चर जेल यूज़ किया है, शिल्स का ही है। आप चाहें तो बेस कोट भी यूज़ कर सकते हैं और अगर आपके पास स्ट्रक्चर जेल है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। स्ट्रक्चर जेल थोड़ा सा फ्लो कम होता है, बेस कोट थोड़ा सा थिन होता है कंसिस्टेंसी में, तो वो फ्लो जल्दी हो जाता है। बस यही डिफरेंस है। जैसे आपके पास कोई ओवरलेस के लिए आता है तो आप जेल स्ट्रक्चर जेल यूज़ कर सकते हैं उसके लिए। वन बाय वन हैंड्स पे आपको ये लगाना है और उसे 60 सेकेंड्स के लिए क्योर करना है। एंड उस क्योर करने से पहले आपको ये चेक करना है कि साइड एजेस पे आपका प्रोडक्ट ना लगा हो। अगर फ्लो हो रहा है, लग गया है, तो आपको क्या करना है, पहले उसे साइड एजेस को क्लीन करना है, फिर आपने उसको क्योर करना है 60 सेकेंड्स। नाउ नेक्स्ट हैंड पे हम सेम प्रोसेस करेंगे, सेम स्ट्रक्चर जेल मैं दे रही हूँ एंड इसे भी मैं क्लीन साइड वॉल्स को क्लीन करने के बाद 60 सेकेंड्स के लिए क्योर कर दूंगी। तो आपको दिख ही रहा होगा किस तरह से मैं अपना हैंड्स मूव कर रही हूँ। जो भी जैसे भी एडजस्ट होता है उस तरह से आपको हैंड का पोजीशन भी एडजस्ट करना पड़ेगा जब आप अपने लेफ्ट हैंड से काम करेंगे राइट हैंड पर। बोथ हैंड्स क्योर करने के बाद हम इस पे अपना जेल कलर दे रहे हैं। जेल नेल पेंट का कलर देंगे। जो भी रिक्वायरमेंट है आपकी, आप कोई सा भी कलर यूज़ कर सकते हैं। मैंने इस पे बिल्कुल नेचुरल न्यूट्रल शेड जो होता है ट्रांसपेरेंट वो लिया है। मैंने इसके टू कोट्स दिए हैं। अभी मैं ये वन बाय वन करूँगी बिकॉज़ दोनों ही हैंड्स स्टिकी हैं, तो अगर एक हैंड से मैं काम करती हूँ तो आई थिंक उसके ऊपर डस्ट और एंड ऑल लग जाएगा। तो इसलिए आप पहले एक हाथ कंप्लीट करें, उसके बाद ही सेकंड हैंड कंप्लीट करें ताकि आपको भी प्रॉब्लम ना हो। एंड ये देखिए सेम प्रोसेस है, साइड वॉल्स क्लीन करोगे आप और उसे 60 सेकंड्स के लिए क्योर करोगे। अगर आपको लगता है कि क्योर नहीं हुआ है प्रॉपर तो आप उसे अगेन 60 सेकंड्स क्योर कर सकते हो, 30 सेकेंड, 60 सेकेंड, जो भी आपको रिक्वायरमेंट हो।
One by one both hands पे हमने जेल नेल पेंट की कोटिंग कर दी है। हमने टू कोट्स दिए हैं हर हैंड पे, दो कोट आपको देना है एंड उसे क्योर कर देना है। नाउ अभी हम French nails कर रहे हैं, तो मैं अपने दोनों हाथों में फ्रेंच टिप्स करने वाली हूँ। तो मैंने ब्लैक ग्लिटर लिया है जिससे कि मैं फ्रेंच टिप्स कर रही हूँ। ये देखिए मेरी फ्रेंच टिप्स होके रेडी हैं, मैंने इसे क्योर कर दिया है। एंड now top coat देके मैं इसे फाइनल पैक कर रही हूँ। तो this is top coat. Top coat देना है आपको एंड इसे क्योर कर देना है एंड आपका gel nail paint application ready. Top coat लगाया, अगेन साइड वॉल्स पे अगर लगाए तो क्लीन किया एंड उसे हमने 60 सेकेंड्स या 90 सेकेंड्स के लिए क्योर कर दिया। Thank you for watching guys. आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए और नेक्स्ट टॉपिक क्या आप सीखना चाहते हैं वो भी बताइए। Bye bye.